Hello दोस्तों, so MI ने आज अपना Note 14 Horizon Edition लांच कर दिया है और ये आप सब के लिए अविलेवल होगा 17 जून से दुपैर के 12 बज़ से तो देखते हैं इसके क्या स्पेशल स्पेक्स हैं और इसमें क्या-क्या आपको ये उफर करता है पहले बात कर लेते हैं इसके हाइलाइटिंग फीचर की तो इसमें i7 का 10 जनरेशन का प्रोसेसर लगकर आता है जो की 1.6 GHz पे क्लॉक्ड है और अप्टू 4.2 GHz तक ये टर्बो बूस्ट इसको मिलेगा बात कर लें इसमें रैम की तो इसमें 8 GB की DDR4 RAM है और इसमें 512 की SSDB अविलेवेल है बात कर लें इसके ग्राफिक कार्ट की तो इसमें NVIDIA का GeForce Graphic Card MX350 लगा हुआ है और ये ग्राफिक कार्ट जो है वो 2 GB का है जी हाँ दोस्तों 2 GB का बात कर लेते हैं इसके screen size की तो ये 14-inch का full HD resolution पैनल लगावा है इसमें जिसमें बहुत कम bezels है बात कर लेते हैं इसके battery life की तो इसमें 46Wh की battery life मिलती है और इसमें 65W का आपको charger भी मिलता है बात कर लें इसके operating system की तो इसमें Windows 10 Home आपको pre-installed मिलती है license window बात कर लें इसके ports की तो इसमें एक type C port मिलता है जो की 3.1 generation का है दो type A USB port मिलते हैं एक USB 2.0 port मिलता है एक HDMI port मिलता है एक audio jack मिलता है और एक charging port मिलता है keyboard और trackpad की बात कर लें तो इसका keyboard है वो भी design में काफी अच्छा है और इसका mechanism भी ABS texture वाला है और इसका key travel है वो 1.3 mm का है और इसके trackpad की बात कर लें तो वो भी multi-touch support करता है अब इसके audio segment की बात कर लें तो इसमें दो serious speakers लगे हुए हैं जो की DTS audio processing करते हैं जो इनके MI TV में भी हमें देखने को मिलता है बात कर लेते हैं इसकी pricing की तो यह लगबख पच्पन अजार रुपर में launch हुआ है तो मैं समझता हूं कि एक decent laptop है और I think 2GB का graphic card जो है वो कम है इस pricing के साब से क्योंकि लगबख 50,000 के रेंज में आपको Asus VivoBook जो की आपको 4GB graphic card NVIDIA का GTX 1650 देता है तो I think वो एक जादा better deal होगी बट हाँ प्रोसेसर के मामले में काफी अच्छा है तो अगर आप प्रोसेसर ओवर graphic card लेंगे तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप Asus VivoBook लें बट अगर आपको प्रोसेसर priority है तो आपको MI Notebook 14 Horizon के सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा क्योंकि हम आपके लिए ऐसी टेकी वीडियो लेकर आते रहते हैं तब तक के लिए बाबाए